Hello guys, welcome to my channel. मैं हूं संगीता और अपने चैनल पर आपका स्वागत करती हूं। गाइस, आज की video mein main sandook ke cover banane wali हूं। पहले भी बना चुकी हूं, जैसा जो आप देख रहे हैं video में वो मैंने बनाया है और video में डाला भी है, चैनल पे डाला भी है। तो आज मैं ऐसा कवर बनाऊंगी जो कि ढक्कन के साथ खुल जाए। तो उसके लिए मैं सबसे पहले मेज़रमेंट ले लेती हूँ ऊपर वाले इसके ढक्कन की। बड़ी वाली संदूक का मैं कवर जो है खुला हुआ बनाऊँगी और ऊपर वाली का मैं ऐसा ही बनाऊँगी जैसा कि बना हुआ है। तो इसको मैंने नाप ले लिया है, इसका जो भी इसकी लेंथ है और इसकी विड्थ है इसको मैंने नाप ले लिया है। और इसमें देखिए दो दो इंच हमें नीचे की तरफ मार्जिन रखना है, मतलब ज़्यादा रखना है उसको नाप को। और इसकी मैंने लंबाई भी नाप ली है ढक्कन को छोड़ के। तो सारी मेज़रमेंट मैंने ले ली है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कपड़े। ये ये एक चादर है, बहुत पुरानी चादर है, और ये दो साड़ियाँ हैं मेरे पास। जो ये ऑरेंज वाली है उसके उसमें दूसरी साड़ी में फ्लावर है इस टाइप के, इसी कलर के, तो ये इसमें मैच कर रही है, इसलिए मैं दोनों को यूज़ करूँगी क्योंकि एक साड़ी थोड़ा कम पड़ जाती है, दूसरा कपड़ा भी चाहिए होता है। तो मैंने दो साड़ियाँ ली हैं। तो अस्तर के लिए मैंने ये चादर ली है, कॉटन की है, जिसकी वजह से कि वो फिसले ना। तो अस्तर को हम नीचे ही रखेंगे, नीचे की साइड रखेंगे। तो मैंने इसको जिस हिसाब से मैंने उसमें नापा था, आपकी संदूक जितनी भी है उसकी लंबाई चौड़ाई आप नाप लें और उसके ढक्कन की जितनी भी आ, मोटाई है, मतलब दो दो इंच या डेढ़ डेढ़ इंच, उसके हिसाब से उसको ज़्यादा आप रख सकते हैं, रख रख सकते हैं क्या रखनी है। तो उस हिसाब से देखिए मैंने ये नाप लिया है और इसको नाप के मैंने जितना हमने ये कपड़ा नापा है उसके हिसाब से हमने दो दो इंच ज़्यादा रखा हुआ है। दो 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 इंच चारों तरफ हमें ज़्यादा रखा है। उसके बाद ये जो साड़ी है ये वाली, इसको भी मैंने इस कपड़े के जितना काट करके एक हिस्सा इसका निकाल लिया है। और हम इस कपड़े को, इस दोनों कपड़े को आपस में अटैच कर लेंगे। इसके लिए हमें चारों तरफ कोनों पे सिलाई लगा लेनी है दोनों को साथ में। उसके बाद गाइस देखिए ये वाली साड़ी है, इसकी एक किनारी से मैं लगभग आठ इंच चौड़ा कपड़ा निकाल लूँगी, पट्टी, जिसको जिसको कि मैं फ्रिल के लिए यूज़ करूँगी। तो मैं पहले इसकी पट्टी कट करके निकाल लेती हूँ। ये देखिए आठ इंच मैंने यहाँ पे नाप ली है और मैं इसको निकाल लेती हूँ इस तरीके से। साड़ी का कपड़ा गाइस आप इस तरीके से फाड़ेंगे तो सीधा ही फटता है, आड़ा तिरछा नहीं फटता है। और अगर आप कैंची से काटेंगे तो काफ़ी इसमें दिक्कत आती है। तो अगर आप इसको इस तरीके से फाड़ करके निकालते हैं तो बहुत ईजीली हमारा काम हो जाता है। तो देखिए ये पट्टी पूरी मैंने निकाल ली है, इसको हम यूज़ करेंगे फ्रिल के लिए।
और ये इसमें मैचिंग आएगा तो ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा भी लगेगा। उसके बाद गाइज़ ये कपड़ा देखिए, ये जो बाकी कपड़ा साड़ी बची है, कपड़ा साड़ी का जो बचा है उसमें इसको मैंने डबल कर लिया है और ये मुझे बीस इंच चाहिए, लेकिन इसकी जो चौड़ाई है वो बाईस इंच है और बाईस इंच ही हमें चाहिए क्योंकि दो इंच फालतू रखनी है। क्योंकि मुझे इसमें जैसे कि हम नेफा फोल्ड करते हैं सलवार का और पजामे वगैरह का, उसी तरह से हमें इसमें नेफा बनाना है, तो उसके लिए हमें दो इंच ज़्यादा ही रखना है। उसके बाद गाइस देखिए मैंने ये चारों तरफ से इसको अटैच कर लिया है कपड़े को। उसके बाद मैंने इसके ऊपर बिछा के देखा और इसके चारों तरफ से हमें बराबर बराबर रख लेनी है ध्यान से, तो ये बिल्कुल ठीक बनी है। अब मैं इसको उल्टा कर लूँगी। तो गाइज़ इसको देखिए मैंने उल्टा कर लिया है। उल्टा करने के बाद इसके जो ये जो कोने हैं इनको हम इस तरीके से पकड़ेंगे इनकी फिटिंग देने के लिए। इसके चारों तरफ हमें बराबर करके और फिर हमें इसे इसके जो कोने हैं उनको कोई पिन, अगर आपके पास इस तरीके की पिन है तो उन पिन से हमें निशान इस तरीके से लगा लेने हैं, उसको अटैच कर लेना है। वरना आप कच्ची सिलाई भी कर सकते हैं सुई से, या फिर आप सेफ्टी पिन भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप निशान भी लगा सकते हैं। तो हमें चारों कोनों को इस तरीके से मैंने पिन लगा लिया है। और जहाँ पे हमने पिनें लगाई हैं वहाँ पर आप निशान भी लगा सकते हैं। उसके बाद आप इसको सिल लीजिएगा कोनों को इस तरीके से, और बाद में आप इसको संदूक के ऊपर बिछा के देखिएगा, अगर ठीक है तो आप इसके जो फालतू के कोने हैं लटके हुए इनको आप कट करके निकाल दीजिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद आप इसको सीधा बिछा के देखेंगे तो ये बहुत ही अच्छी शेप इसकी आ जाएगी, एकदम फिटिंग आएगी और बहुत ही क्लैरिटी के साथ ये बन जाएगा। उसके बाद गाइस देखिए ये जो पट्टी हमने निकाली थी इसकी हम यहाँ पर फ्रिल लगाएंगे दोनों साइडों में और आगे की साइड, पीछे की साइड हम कोई फ्रिल नहीं लगाएंगे, बस इस तीन साइड हम ये साड़ी की हम फ्रिल लगाएंगे। इस तरीके से हमें इसमें अटैच कर लेनी है। तो हमें फ्रिल लगाने के लिए हम छोटे-छोटे चुन्ना डालेंगे और इसमें धीरे-धीरे हम लगाते चले जाएंगे और साड़ी में हम फ्रिल को लगा के ये जो कवर का ढक्कन है, ढक्कन के लिए बन रहा है ये, तो इसको हम तैयार कर लेंगे।
तो देखिए मैंने फ्रिल लगा ली है, तीन साइड में फ्रिल लगाई है और अब मैं इसको लगा के देख रही हूँ कि ये कैसी बनी है। ये बहुत ही अच्छी लग रही है। गाइज़ ये जो कवर मैं बना रही हूँ बहुत ही ईजीली बन गया है, बहुत ही आसानी से बनाया है। और अगर आप सारी वीडियो को देखते हैं और मुझे फॉलो करते हैं तो आप भी इसे आराम से घर पे बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये बहुत ही जल्दी भी बन गया है। तो देखिए ये हमारा इतना तैयार हो गया है। अब हमें नीचे की साइड तैयार करनी है। तो उसके लिए गाइस देखिए ये जो कपड़ा मैंने रखा था, मैंने आपको दिखाया था कि मैंने साड़ी को डब, डबल मतलब आ, काट लिया है बीच में से, साड़ी को लंबी लंबी दो पट्टियाँ मैंने निकाल ली हैं। तो उसी में से मैंने थोड़ा कपड़ा बचा लिया है क्योंकि मुझे छोटी संदूक में यूज़ करना है। तो उसके लिए मैंने ये दूसरी वाली साड़ी का इतना कपड़ा मैंने इसमें अटैच कर लिया है और ये इतना है जितना कि बैक साइड में हमारी संदूक की चौड़ाई और लंबाई है। तो उसको मैंने उसमें अटैच कर लिया है और ये जो कपड़ा मैंने लगाया है ये पीछे की साइड ही मैं इसको लेके आऊँगी और इसमें कोई भी चुन्नट वगैरह नहीं डाला जाएगा, एकदम प्लेन रखी जाएगी पीछे से। तो सबसे पहले मैं इन दोनों सिरों को आपस में जोड़ लेती हूँ। तो साड़ी के दोनों सिरों को हम आपस में जोड़ लेंगे ताकि ये गोलाई की शेप में आ जाए। तो गोलाई की शेप में आने के बाद गाइज़ इसमें देखिए सबसे पहले मैं पूरी साड़ी की गोलाई में, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये दो इंच ज़्यादा रखी है मैंने ताकि मैं इसमें नेफा बना सकूँ, तो मैं इसमें नेफा बना लेती हूँ। तो ऑरेंज वाला जो मैंने कपड़ा जोड़ा है वहाँ से स्टार्ट करती हूँ और यहीं पर लाकर मुझे ये रोकनी है, लेकिन उससे पहले मुझे इसमें थोड़ा सा जगह छोड़ देनी है कमरबंद डालने के लिए, क्योंकि मुझे इसमें डालना है कमरबंद। तो उसके लिए थोड़ी सी जगह छोड़ देनी है और मैं सारी साड़ी में नेफे जैसा बना लेती हूँ। तो देखिए मैंने नेफा बना लिया है और मैंने यहाँ पर ये थोड़ी सी जगह छोड़ दी है कोने पे, ये कोने पे आएगी, पीछे वाले कोने पे आएगी जहाँ पे हमें कमरबंद को बांधना है ताकि वो दिखाई ना दे। उसके बाद गाइज़ ये जो हमने ढक्कन वाला कवर बनाया था और जिधर हमने फ्रिल नहीं लगाई थी वो वाला सिरा हम इस वाले सिरे में जोड़ देंगे। जो ऑरेंज वाली साड़ी का कपड़ा मैंने जोड़ा है ना, पीछे की साइड का जो मैंने आपको बताया कि पीछे वाली साइड जितनी है संदूक उतना कपड़ा मैंने रखा है, तो उसमें इस कपड़े को हम जोड़ देंगे ऊपर ऊपर की साइड। नेफों को, नेफे को थोड़ा बचा के रखना है ताकि उसमें कमरबंद डालने की जगह रह जाए। थोड़ी थोड़ी किनारी उसकी उसमें अटैच करके सिल देनी है। तो मैं इसको सिल लेती हूँ पहले।
तो देखिए मैंने इसको सिल लिया है और मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए दोनों सिरे जोड़ लिए मैंने, और ये जो आप देख रहे हैं वाइट कलर की जो सिलाई दिख रही है, मैंने सफ़ेद गुल्ली से ये सिल लिया है। तो ये इससे ये दिख रहा है इतना नेफा इसमें बच गया है जिसमें कि हम कमरबंद आराम से निकाल सकते हैं। तो मैं पहले इसमें कमरबंद डाल लेती हूँ जो नेफा मैंने बनाया है। तो काफ़ी मजबूत है ये कमरबंद, मजबूत ही लेना है क्योंकि इसमें हमें टाइट करके गांठ लगानी है तो ये टूटे ना। और जल्दी जल्दी मैं इसमें डाल लेती हूँ। सेफ्टी पिन ही मैंने यूज़ करी है इसमें डालने के लिए, और काफ़ी चौड़ा इसका जो नेफा है उसकी वजह से कोई दिक्कत नहीं आ रही है। तो देखिए ये दोनों मैंने इस तरीके से डाली है और दोनों सिरे मैं आपस में जोड़ लूँगी। सेफ्टी पिन में मैं इसको इसलिए सेफ्टी पिन लगा दी मैंने ताकि वो अंदर नहीं चला जाए। तो जितने भी इसमें चुन्नट आए हैं, बहुत ज़्यादा चुन्नट इसमें आ गए हैं, तो उनको वो सारे एक ही जगह हो रहे हैं, तो उनको सारी जितना भी वो कमरबंद है उसको सारे में हमें फैला देना है। तो इसको मैं फैला देती हूँ और हमारा जो sandook ka cover है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है गाइज़। इतना सा काम है और थोड़ी ही देर में हमारा ये sandook ka cover बन जाएगा। गाइज़ आप अपने घर पर ट्राई कर सकते हैं, मुझे लगता है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी क्योंकि इस तरह की वीडियो मैंने अभी तक YouTube पे मैंने सर्च भी किया था, मुझे नहीं मिली कोई। तो यही सोचकर मैं डाल रही हूँ कि बहुत लोग करते होंगे सर्च इस तरह की वीडियो भी। तो चलिए हम मैं आपको दिखा देती हूँ कि इसको संदूक पर कैसे डालना है। तो ये देखिए सबसे पहले जो हमारी इसके नीचे वाला नीचे वाला जो हिस्सा है उसको हमें चारों तरफ नीचे की साइड गिरा देना है खोल के, और ऊपर वाला जो इसके ढक्कन वाला जो कवर है उसको हमें उसमें फंसा देना है, फिटिंग है उसकी, तो वो अच्छे से फंस जाएगा इस तरीके से। अब हमें संदूक को खोल देना है। तो आप देख पा रहे हैं नीचे वाला हिस्सा नीचे रह गया है। तो उधर की साइड, दीवार की साइड इसका जो है इधर की साइड है वो कोने की साइड शायद आपको अच्छे से दिखे ना, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि उधर की साइड है तो आप उसे उधर से गांठ लगा दें या दूसरी साइड भी आप कर सकते हैं जिधर आप मन चाहे। और उसमें मैंने बहुत अच्छे से गांठ लगा दी टाइट करके। तो देखिए हमारा ये जो नीचे वाला है, जो नीचे लटक लटका हुआ था वो भी अपनी जगह पर आ गया है। और इसमें जितने भी चुन्नट थे इधर उधर हो रहे थे उसको हमने एक सार कर दिया है, छोटे छोटे थोड़े थोड़े चुन्नट सारे में हमने कर दिए हैं। और पीछे की साइड कोई चुन्नट नहीं है गाइस, पीछे की साइड कोई भी चुन्नट नहीं है, प्लेन है बिल्कुल। तो देखिए सारे में एक सार हो गए हैं चुन्नट और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हमारा ये कवर लग रहा है।
देखिए इस कवर को लगे लगे हम अपनी संदूक को खोल सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं। तो गाइज़ आप सोच रहे होंगे कि कुंडी कैसे लगाएंगे। देखिए कुंडी आप ऊपर से भी लगा सकते हैं, अदरवाइज़ आप इस तरीके से कुंडी लगा सकते हैं और इसको ऊपर कर सकते हैं। और आप इस तरीके से ताला भी लगा सकते हैं। बहुत लोग ताला लगा के रखते हैं तो आप ताला भी आराम से लगा सकते हैं, इसमें कुछ भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसीलिए मैं कह रही हूँ कि आपको ये कवर बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो उम्मीद करती हूँ आप लोग लाइक ज़रूर करके जाएंगे, कमेंट भी करेंगे और वीडियो को शेयर भी करेंगे। और अगर चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करिएगा गाइस, वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि वीडियो को अगर आप पूरा नहीं देखते ना तो मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है उसका। और हमारा कवर एकदम रेडी हो गया है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि देखिए <coughs> इसको हम आराम से खोल सकते हैं बिना कवर उतारे। कवर को उतारने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और हम आराम से इसको बंद कर सकते हैं। तो गाइज़ मैं दिखा देती हूँ आपको। देखिए छोटी वाली संदूक का भी मैंने बना लिया है, लेकिन छोटी वाली संदूक का कपड़ा जो है वो फूल वाली जो साड़ी है वो कम था, इसलिए मतलब कम बचा क्योंकि नीचे वाली में ज़्यादा यूज़ हो गई, तो उसको मैंने चारों तरफ ऐसे ही इसकी ऑरेंज वाली फ्रिल बना दी। और मैंने इसका जो कवर है वो ऐसा नहीं बनाया है, बस बड़ी वाली संदूक का बनाया है, वो भी मैं आपको दिखाने के लिए बनाया है। तो मुझे लगता है आपको ज़रूर पसंद आई होगी वीडियो। तो प्लीज़ मेरी मेहनत को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा।